हिंदू कौन है? कौन लोग हिंदू होते हैं? हिंदू आखिर किने कहा जाता है? आखिर हिंदू की क्या परिभाशा है? कैसे दिखते हैं ये हिंदू? उनका रूप, रंग कैसा होता है? कपड़े कैसे पहनते हैं ये हिंदू? अब आप सोच रहे होंगे आज मुझे क्या हो ग आखिर हिंदू तो हिंदू होता है उनके लिए मैं ऐसा क्यों बोल रही हूं तो अभी वो भी मैं आज आपको इस रिपोर्ट में बताऊंगी नमस्कार जैभीम जैजोहार मेरा नाम है पूजा अंबेटकर आप देख रहे हैं जनहित आवास भारतिय सम्विधान और कानूनों की रोशनी में हिंदू शब्द के आशे और परिभाशा के बारे में केंद्र सरकार से आर्टी आई के तहट जानकारी मागी गई लेकिन हिंदू हिंदू और हिंदू राष्टे करने वाली केंद्री सरकार ये जानकारी उपलब्द नहीं करा सकी जी हां मध्यपरदेश के न प्रणूनों के अनूसार हिंदू शब्द का अर्थ और परिभाशा क्या हैं तो ग्रहम अंत्राले से ऐसा जवाब आया कि आप सुनकर भोचक्के रह जाएंगे जी हां ग्रहम अंत्राले से जवाब में कहा गया कि केंद्रिये लोग सूचना अधिकारी के पास अपेक्षित RTI में वह सरकार से यह जानना चाते थे कि देश में किन आधारों पर किस समाज को हिंदू माना जाता है और हिंदूों को बहु संक्यक के तौर पर देखा जाता है लेकिन ग्रहम अंत्राले की ओर से सिर्फ और सिर्फ यही जवाब दिया गया कि उप्रोक्त सूचना CPI के पा ना तो वेदों में है ना पुरानों में है ना उपनिशद में है ना अरनायक में है ना रामायन में है ना ही महभारत में है खुद दयानन सरस्वती यह बात कबूल करते हैं कि यह मुगलों द्वारा दी गई गाली है जबकि 1875 में दयानन सरस्वती ने आरे समाज की स्थाप ब्रामणोंने कभी खुद को हिंदु नहीं खा आज वो खुद को ब्रामण कहते हैं लेकिन वो सभी शुद्रों को हिंदु कहते हैं प्रसिद्द लोगों के अनुसार शिवाजी हिंदु थे और मुगलों के विरोध में लड़ रहे थे और वो तताकतित हिंदू धर्म के रक्षक थे तब वही पूना के ब्रामणों ने उन्हें शुद्र कहकर राज तिलक करने से इनकार कर दिया घूस खाकर लालच दे कर ब्रामण गंगा भट को बनारस से बुलाया गया तब गंगा भट ने गंगा भटी लिखा उसमें उसे विदेशी राजपूतों का वंशज बताया गया लेकिन राज तिलक के दोरान मंत्र पुराणों के ही पड़े गए वेदों के नहीं तब इनी ब्रामणों ने शिबाजी को हिंदू नहीं माना मुगल कालीन अभी लेखो के अनुसार ब्रामणों ने मुगलों से कहा कि हम हिंदू नहीं हैं बलकि तुमारी तरही विदेशी हैं परिणाम अनुसार सारे हिंदूों पर जज़िया लगाया गया लेकिन ब्रामणों को मुक्त रखा गया हिंदू हिंदू राष्टिय हिंदू करके लड़ने वाले लोग जो देश की एकता को भंग किये रहते हैं जो दिन रात हिंदू मुस्लिम करते हैं जिनके काम आपसी भाईचारा खत्म करना है जिनका काम आपस के स्वहार्द को बिगारना है वो ही हिंदू खुद नहीं जानते कि हिंदू है कौन और सबसे बड़ी बात तो ये है कि ये किस के कहने पर हिंदू मुसलिम करते फिरते हैं तो जवाब आता है बीजेपी के कहने पर जी हाँ चाए वो RSS हो या फिर बजरंग दलवाले हो या फिर विहिप दलवाले हो ये सबी हिंदू हिंदू करते नहीं ठकते और यही हिंदू राष्टिय हिंदू वाले लोग हिंदू धर्म की आड़ में अपना व्यपार चला रहे हैं और केंद्र में बैठे अपने आकाओं के इशारों पर काम करके देश के माहौल और भाई चारे को नफरत में बदल कर नफरतों का शहर बना रहे हैं इसमें यही लोग शामिल नहीं बलकि देश की गोदी मीडिया तक शामिल है अगर आप आज भी नहीं जागे तो हिंदू मुस्लिम और हिंदू हिंदू करके यही केंद्र में बैठे लोग और दल वाले लोग आपको इसी तरह लड़ा भिला कर संसद और केंद्र में बैठ कर मलाई खाते रहेंगे और आपके हक अधिकारों को ऐसे ही ड़कारते रहेंगे और आपके बच्चों को ऐसे ही भिडने लड़ने के काम में लगा कर अपने बच्चों को विदेश में पढ़ाएंगे अगर आप मेरी बातों से सहमत है या आ सहमत है तो अपनी परती क्रिया जरूर दें क्योंकि आपकी परती क्रिया बहुत जरूरी है शुक्रिया